और जी ये अर्थ से परमार्थ,
प्रॉस्पेरिटी फॉर चैरिटी, अर्थ से परमार्थ की यात्रा है पतंजलि की। अर्थ से या तो अनर्थ करते हैं लोग या स्वार्थ के लिए जीते हैं। हमने कहा ये परमार्थ के लिए, जो कुछ हमें भगवान ने दिया सारी समृद्धि सेवा के लिए। अपने लिए तो सारी दुनिया जीती है। सन्यासी और संसारी में फर्क क्या है? संसारी अपने लिए सोचता है, थोड़ा बहुत सबके लिए भी सोच लेता है। सन्यासी वो है जो सब कुछ दूसरों के लिए सोचता है। और हमने इसी संकल्प के साथ इस काम को शुरू किया। और मैंने ये भी कहा कि पतंजलि का वर्तमान में ही संचालन सन्यासी नहीं कर रहे हैं, हमारे जाने के बाद में भी इसका उत्तराधिकारी कोई संसारी नहीं होगा, सन्यासी ही होगा। और उसके लिए हम वो भी तैयार कर रहे हैं। और हमने ये भी बोला कि मैन मेकिंग मोटिव नहीं है यहाँ, एक डिवाइन मैन कैसे बने, तो मानव निर्माण और उसके लिए शिक्षा, संस्कार, उसके लिए अनुसंधान और गो संवर्धन का काम ये कर रहा है पतंजलि। तो बहुत लोग बहुत तरह से सोचते हैं, मैं तो इतना ही सोचता हूं कि मेरा एक एक क्षण मेरे देश के लिए लगे और उसके लिए मैं योग भी करूंगा, कर्मयोग भी करूंगा, उद्योग भी करूंगा। योग और योग का परिणाम बस यही है जिंदगी। और मैं लगा हुआ हूं, एक एक क्षण मैं क्या कंट्रीब्यूट कर सकता हूं अपनी कंट्री के लिए, बस यही एक मकसद है, यही एक ध्येय है। उसी को लेकर के योग, आयुर्वेद, स्वदेशी और अलग अलग प्रकार के ये सारे सेवा के अनुष्ठान हैं। और मैं इतना ही भरोसा दिलाता हूं, वर्ल्ड क्लास क्वालिटी के प्रोडक्ट लो प्राइस पर, अफोर्डेबल प्राइस पर, और उनसे जो भी प्रॉफिट होगा वो सब चैरिटी के लिए लगाएंगे। और पतंजलि की यात्रा 10, 20, 40, 50 हजार करोड़, 1 लाख करोड़ तक जाएगी। देश के लोगों का ऐसे ही प्यार मिल रहा है, मिलता रहेगा। और मैं ये भरोसा दिलाता हूं कि swami ramdev देश के साथ और देशवासियों के साथ किसी भी कीमत पर कोई धोखा और गद्दारी नहीं करेगा।
ये आपको ये प्रेरणा कहाँ से मिली? जैसा कि प्रत्यक्ष है कि आपकी व्यक्तिगत आवश्यकताएं न्यूनतम है, उसके बाद ये इतनी विशाल व्यापक प्रेरणा आपको कहाँ से मिली?
नहीं, मैं बचपन में शहीदों के चित्र देखता था, महापुरुषों के प्रतिमाएं देखता था, तो मुझे लगता है सब मेरे ही जैसे हाड़ मांस वाले हैं, दो हाथ दो आँख, ये अदना सा शरीर, सबको एक ही जैसा है। तो फिर जब वो महापुरुष बन सकते हैं तो मैं महापुरुषों के पदचिन्हों पर जरूर चलूंगा। मैं चला और भगवान ने मुझे ज्ञान दिया, संवेदना दी, सामर्थ्य दिया, बड़ों ने आशीर्वाद दिया, उस देश के लोगों ने इतना साथ दिया। लोग कहते हैं जमाना साथ खड़ा नहीं होता। मैंने देखा, मैं घर से निकला था, दो हाथ थे, पर आचार्य जी मैंने तो चार चार कहते हैं ना, चार हाथ हो जाए। और उसके बाद मैंने हजार लाख करोड़ हाथ अपने साथ देखे और मैं आगे बढ़ रहा हूं और बढ़ूंगा। लाख जो है, जो बुरी आत्माएं हैं वो मेरे बारे में कितना ही बुरा सोचे, चाहे जीते जी स्वर्लोक में पहुंचा दे, लेकिन मैं पीछे नहीं हटूंगा और इस देश के करोड़ों देशभक्तों की आशाओं को पूरा करूंगा।
सर एक चीज़ और, ये सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, ऐसा भारत भा से भारत और भा से भ्रष्टाचार तक पहुंचने के लिए किन किन चीज़ों को आप दोषी मानते हैं, उत्तरदायी मानते हैं और इसका आप इलाज क्या बताएंगे?
थॉट्स, इमोशंस एंड एक्शंस, ये तीन ही है लाइफ में और कुछ नहीं है। थॉट्स अच्छे होंगे, इमोशंस अच्छे होंगे तो एक्शंस अच्छे होंगे। हम, मैंने कहा कि प्रोडक्ट बनाने के साथ साथ अच्छे आदमी बनाने के लिए पूरे देश में शिक्षा के क्षेत्र में बड़ा काम करने वाले हैं। अच्छे विचारवान, संस्कारवान नागरिक बनेंगे तो देश बहुत आगे बढ़ेगा और वो काम, वही हमारा अल्टीमेट गोल है। ये सब साधन है, साध्य नहीं है। ये कोई प्रोडक्ट बनाना, ये तो विदेशी कंपनियों की आर्थिक लूट से बचाने के लिए मात्र एक साधन है, साध्य नहीं है ये।